निगम मंडल अध्यक्ष को हटा दिया है सभी निगमों के उपाध्यक्षों को भी हटा दिया गया है और प्राधी करण के अध्यक्ष भी हटा दिया गया है तो बड़ी खबर इस वक्त की 46 निगम मंडलों के अध्यक्षों को हटा दिया है राज्य सरकार ने तो भोपाल से ये बड़ी खबर आपको बता दे राज्य सरकार ने चालीस निगम मंडल अध्यक्ष हटा दिये गए सभी निगमों के उपाध्यक्ष भी हटा दिये गए अब नए सिरे से यहाँ पर निक्तिया होगी और इस वक्त इस पर जयाद जानकारी के लिए हम सीधे रुख करेंगे हमारे साथ हमारे एग्जेक्टर एडिटर मनो सैनी जी जुरगा है मनुजी क्या कुछ कहा जाए कि यह तो लगातर पहले से कयास चल रहे थे कि राज़सरकार उन अध्यक्षों को भी अठाएगी उपाध्यक्षों को भी अठाएगी तो क्या उसी के अनुरूप ये किया गया और अपने तमाम जो लोग है अपने नए सीरे से उनको न्यूक किया जाएगा? तो राजय सरकार ने 46 निगम मंदल अद्धिक्ष अटा है तो आज बड़ा फेर बदल किया गया 46 निगम मंदल के अद्धिक्षों को हटा दिया है सभी निगमों के उपाद्धिक्षों को भी हटा दिया गया है प्रादिकरन के अद्धिक्ष भी हटा दी गया है तो बुपाल से इस वक्त की बड़ी खबर इस खबर पर आपको अपडेट देंगे तो बिलकुल सरकार बदलते ही यह कयास लगाए जा रहे ते अटकले थी कि बदलाव देखरी को बिलेंगे और चालीस निगाम बंदल अंदक शटा दिये जाए इस पर जयास जानकादी के लिए एक बाद रुक करेंगे हमारे साथ हमारे एग्जुकिट एडिटर मनो सैनी जी जुरगाया मनो जी जिस तरके अटकलें थी अब वो बदलाव यहाँ पर देखा जा रहा है अब अपने लोगों को सरकार लाएगी यहाँ पर देकि स्वाविक है अपने तो सभी है सभी बारती जनता पार्टी के है लेकिन चुनाओं से ठीक पहले आपने देखा होगा कई ऐसे निगम थे जनों में बरसों से निफ्टिया नहीं होई थी लेकिन किया गया था 2023 चुनाओ विधान सभा से पहले और कुछ लोगों को साल अलवर उन दो साल पहले निफ्ट किया गया था जा थतकार प्रवाव से सोची जारी हुई उसमें च् Celebrant के अचिए उपाद्रेक्ष उपाद्रेक्ष उठाया गया थें वहन यादव दुबर्तमान मुक्मंत्री हैं वो अपने हिसाब से नई जमाबट करेंगे नई लोगों को मुखा मिलेगा और इसमें चुनाओं का वो भी देखा जागा किसका कैसा परफर्मेंस रहा काम रहा क्यों कि उफलाइस भी करना होता है लोग सबार चुनाओं से पहले